Hi guys, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग Nifty और BANKNIFTY को एनालाइज करेंगे और आगे हम लोगों का क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे BANKNIFTY को एनालाइज करेंगे। जैसे कि मैंने आप लोगों को कल की वीडियो में बताया था कि BANKNIFTY भी अपने अप अप साइड में ब्रेकआउट दे चुका है Nifty के साथ साथ फॉलो करते हुए। तो अब मैंने आप लोगों को बताया था यहाँ पर कि अगर हम लोगों को इसको ट्रेड करना है तो हम लोगों को अगर BANKNIFTY कहीं पे फ्लैट ओपन होता है तो अगर ये इस जोन के ऊपर कहीं पर रुक जाता है या फिर इस इस जोन के ऊपर कहीं पर ट्रेड करता है तो हम लोग यहाँ पर अपनी बहुत कम क्वांटिटी में बुलिश पोजीशन बना सकते हैं। और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं BANKNIFTY यहाँ पर थोड़ा गैप अप ओपन हुआ, गैप अप तो ओपन होने के बाद थोड़ा सा नीचे आया और फिर मार्केट सडन एक दो कैंडल में ऊपर चला गया और फिर अपने उसी एरिया में थोड़ी देर थोड़े टाइम ट्रेड करने के बाद मार्केट इस एरिया में थोड़ा कंसोलिडेशन करने के बाद मार्केट ने फिर से वो अप साइड में मोमेंटम देके क्लोजिंग वहीं पर ऊपर साइड में क्लोजिंग दे दी। सो यहाँ से हम लोगों को ये देख के पता चलता है कि मार्केट में अभी भी एक स्ट्रेंथ बची है, मार्केट में अभी भी जो बाइंग प्रेशर है वो काफ़ी ज़्यादा है। अगर हम लोग शॉर्ट टर्म के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पर मार्केट बहुत ही बुलिश है और लॉन्ग टर्म में तो रैली वैसे भी बुलिश रैली अभी भी चल रही है मार्केट में, जिसमें अभी हम लोग यहाँ पर अगर हम लोगों का आगे प्लान क्या होना चाहिए कि हम लोग यहाँ पर मार्केट को अभी भी कैसे ट्रेड करेंगे, तो यहाँ पर हम लोगों का प्लान यही होना चाहिए कि मार्केट जैसे जैसे ऊपर जा रहा है बहुत छोटे स्टॉप लॉस के साथ छोटे क्वांटिटी में हम लोग यहाँ पर ट्रेड करेंगे। अगर मार्केट यहाँ से कल भी इसी अप मूव को फॉलो करता है तो बहुत बड़ी प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट अभी यहाँ से और भी आगे दो सौ चार सौ पॉइंट की और रैली दे दे। और अगर हम लोग यहाँ पर time frame daily time frame में देखेंगे तो मार्केट यहाँ पर फोर्टी जो आ, हम लोग की मार्केट की डेली क्लोजिंग मिली है, एवरेज क्लोजिंग मिली है, वो है forty five thousand five hundred and seventy की एवरेज क्लोजिंग दिया है BANKNIFTY ने, जो कि एक बहुत ही अच्छा देख रहे हैं आप तीन दिन से वो मार्केट ने बहुत ही अच्छी एक रैली दी है, बुल रैली दी है, जो कि मार्केट forty four thousand three hundred पे था, अब वो forty five thousand five hundred के आसपास पहुंच गया। तो ऑलरेडी हम लोगों को यहाँ पर एक हज़ार हज़ार बारह सौ पॉइंट्स की रैली ऑलरेडी मिल चुकी है तीन दिन में। सो मार्केट यहाँ पर हो सकता है कि अपनी उस रैली को और कंटिन्यू करे। ये एक बहुत अच्छा जोन भी BANKNIFTY ने ब्रेक कर दिया है। सो यहाँ पर हम लोगों के दो ही प्लान होने चाहिए, या तो हम लोग मार्केट से थोड़ी देर अब दूर रहेंगे और देखेंगे कि मार्केट अपने ऑल टाइम हाई के पास कितने जल्दी जाता है, किस तरीके से जाता है, हम लोग ऑल टाइम हाई के आसपास जाने का वेट करेंगे, या तो वहाँ से हम लोगों का प्लान ये होना चाहिए कि वहाँ से हम लोग शॉर्ट के लिए प्लान करें, या तो फिर अगर वो इस ऑल टाइम हाई को ब्रेक करता है तो इसके ऊपर हम लोग अपनी बुलिश पोजीशन बनाने का ट्राई कर सकते हैं। हो सकता है मार्केट अब नेक्स्ट दो तीन दिन अपने रेजिस्टेंस के पास, जो कि मैंने आप लोगों को बताया यहाँ पे BANKNIFTY का जो ऑल टाइम हाई है हो सकता है BANKNIFTY अपनी ऑल टाइम हाई के आसपास या यही कहीं रेजिस्टेंस के आसपास ही यही कहीं कंसोलिडेट करे नेक्स्ट दो तीन दिन, और फिर हो सकता है कि अपसाइड ब्रेकआउट दे या फिर हो सकता है डाउन साइड ब्रेक कर दे। सो हम लोगों को यहाँ पर थोड़ा केयरफुल होना पड़ेगा। एज अ बायर तो बहुत ज़्यादा केयरफुल होना पड़ेगा, सेलर्स अपना यहाँ पर काम चला सकते हैं पुट पुट सेल करके, लेकिन हम लोगों को एज अ बायर यहाँ पर थोड़ा कॉशियस होना पड़ेगा। यहाँ पे हम लोगों को इस लेवल का टूटने का वेट करना पड़ेगा जो कि ज़्यादा दूर नहीं है। यहाँ पर हो सकता है एक छः सौ सात सौ पॉइंट का मूव आने के बाद मार्केट हम लोगों को क्लियर पिक्चर मिल जाए कि मार्केट अभी भी यहाँ पर और बुलिश मूव देगा या नीचे आएगा। तो इसके लिए हम लोग अभी अगर मार्केट ऊपर जाता भी है तो बायर्स मार्केट से थोड़ा बच के रहे और सेलर्स यहाँ पर अपनी बहुत ही कम पोजीशन में छोटी क्वांटिटी में पुट सेल कर सकते हैं। सो ये हम लोगों का plan of action BANKNIFTY के लिए होना चाहिए। और जो Nifty है, तो हम लोग Nifty को देखेंगे। <clears throat> Nifty अपना already all time high अब ब्रेक कर चुका है। जैसे कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो Nifty का लास्ट ऑल टाइम हाई था, जो Nifty का ऑल टाइम हाई था लास्ट टाइम वो था कुछ nineteen thousand nineteen thousand nine hundred and ninety one के आसपास का ऑल टाइम हाई था। और आज Nifty अपने अपना एक नया ऑल टाइम हाई बनाकर यहाँ पर तो दो हज़ार सॉरी बीस हज़ार आठ के आसपास को टच करके फिर यहाँ पर नीचे आ चुका है। Nifty ने यहाँ पर अपना all time high already break कर चुका है। आज के मैं कल ही आप लोगों को बता रहा था Nifty यहाँ पे बहुत ज़्यादा बुलिश है, हो सकता है कि Nifty अपना ऑल टाइम हाई बहुत जल्दी तोड़ दे BANKNIFTY से पहले। तो यहाँ पर Nifty ने अपना ऑल टाइम हाई ऑलरेडी यहाँ पर ब्रेक कर चुका है। अब हम लोगों का प्लान, हम लोगों को यहाँ पे वेट करना होगा कि अब Nifty यहाँ से कैसे मूव करता है। अगर Nifty यहाँ से ऊपर स्लोली स्लोली जाने लगा तो BANKNIFTY ऑटोमेटिकली अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक कर देगा। अगर Nifty यहाँ पर थोड़ा ऊपर जाके अगर यहाँ पर नीचे आ जाता है तो BANKNIFTY अपने ऑल टाइम हाई पे पहुँचने से पहले हो सकता है कि वापस से वो भी Nifty को फॉलो करते हुए नीचे आ जाए। तो हम लोगों का Nifty के लिए क्या प्लान होना चाहिए कल के लिए, तो हम लोग पहले इसको time five minute time frame में लगा देते। तो हम लोगों का जो Nifty को लेकर प्लान होना चाहिए, बड़ा सिंपल प्लान होना चाहिए यहाँ पर कि अगर Nifty, मुझे तो यहाँ पर लग, लग रहा है कि यहाँ पर कल मार्केट थोड़ा सा गैप अप ओपन हो सकता है, ज़्यादा नहीं तो हाँ, थोड़ा यही यही कहीं आसपास कहीं पे gap up gap up open हो जाए हो जाएगा Nifty. तो यहाँ पर अगर Nifty गैप अप ओपन होता है, फ्लैट ओपनिंग देता है बैंक Nifty, सो हम लोग यहाँ पर सिंपली इसको इस इस जोन को इस जोन को एक बेस बनाते हुए चलेंगे, जो कि हम लोगों का लास्ट टाइम का ऑल टाइम हाई था, उसको हम लोग यहाँ पर एक सपोर्ट मानते हुए चलेंगे। अगर Nifty इसके ऊपर रहता है तो हम लोग यहाँ पर बाइंग भी कर सकते हैं, क्योंकि Nifty ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बुलिश है, हो सकता है वो अपसाइड में कॉल्स में स्पाइक दे दे। लेकिन हम लोग यहाँ पर पुट सेल बहुत ईजीली कर सकते हैं। यहाँ पर पुट सेलिंग फ़िलहाल बहुत सेफ़ रहेगा, लेकिन आप लोगों का स्टॉप स्टॉप लॉस इसके नीचे होना चाहिए, इस लेवल के नीचे होना चाहिए। जो लास्ट टाइम हम लोगों का जो ऑल टाइम हाई था उसके नीचे हम लोगों का एक बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस होना चाहिए, क्योंकि अगर मार्केट इसको तोड़ता है तो हो सकता है कि Nifty में एक पैनिक सेलिंग आ जाए और उसकी वजह से पूरा मार्केट भी कोलैप्स हो जाए। सो आप लोग अगर डेली बेसिस पर ट्रेड कर रहे हैं तो इन सारे लेवल्स को ध्यान में रखिए, हो सकता है आप लोगों को ये सारे लेवल्स आप लोगों का आगे बहुत हेल्प करे। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद है तो please do like, subscribe and thanks for watching.